राधे राधे संगवारी हुज्जय जोहड जै चत्यसगर कई से हो आप सब बने बने ना आप सब के बहुत बहुत स्वागत थे मुर्सी जी तड़का बन चेनल में तो अब आने वाला है राधा अश्टमी राधा अश्टमी में जैसे हम क्रिश्न भगवान लब भोग लगा तो मैं कुस तरह के नास्ता खारा मीठा दोनों के रैसिपी लाए हो तो आप वीडियो अंत तक जरूर देखना और बनाना बढ़िया अलग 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 तरह के पकवान मातारा नील के लिए तो चलो वीडियो सुरू कर थन तो मीठा बनाए के लिए हम आटा लगा ले थन य तो एक यह ड़के मैं ती चार तरह के नास्ता बना हो पेकिंग पॉर्डर डाले हैं आप चाहो तो खाने के सोडा भी डाल सकतो और नई तो दोनों भी डाल सकतो या कोई एक बीडाल सकतो उखर बाट टारिंगे महां हम घी मॉयन के लिए तो मीठा कभी भी बनाते तो मागी के मॉयन डलते अगर आपके पास ना हो तो आप तेल की डाल सकतो पीरे लहम अच्छा से मिक्स कर देंगे हां से बढ़िया से मलना है और खारा बनाए के लिए मैदा में हम डाले हैं करायक थोड़ा से जीरा और यह मसाला डालेंगे हल्दी लाल मेर्च अमचूर पॉडर करायत और थोड़ा से कस्तूरी मेर्थी नमक इस अब लाच्छा से मिक्स कर देंगे और इबा हम तेल की मोयन डालेंगे लभी बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और दोनों के आठा गूत लेंगे अभी तो गड़पती बपा भी विराज है आप चाहो तो गड़पती बपला भी अलग-अलग तरिक्छा के मोग बनाके आप चड़ा सकते हों विसे तो पपा जीला मोदग ज्यादा प्रिये है मैं मोदग के भी अब आटा लहा मौयन अच्छा से मिल गए माप पानी डाल ड दोनों तरक के आटा पढ़िया सना चुके है किला हम धग की रख देंगे एक तम नारम से नाये हैं तस मिनट के लग रख देंगे तब तक हम इला एकर लिए चास्नी बना ले था हैं तो चास्नी बनाए के लिए हम एक कढ़ाई ले ले हैं कढ़ाई में डालेंगे सक्कर ये एक कप सक्कर डाले हैं एक कप और डालेंगे ये दो कप सक्कर और इमां डालेंगे एक कप पानी और ये लपकाई के लिए रख देंगे सब कर ला अच्छा से कूलते तक चलाते जाएंगे अब इमां बढ़िया उपाला चुके हैं इमां हम डालेंगे केसर के कुछ रेशा डाल दी हैं और ये लभी अच्छा से मिक्स कर देंगे और चलाते जाएंगे चासनी आपला कंटिन्यू चलाना है नहीं तो ये डिल्ली बन जाते और चिपकर चिपक भी जाते हैं और ये मां हम डाले हैं इलाची पाउडर एक तार के चासनी बनाना है आपला जरसे महम जले भी रंग डाले हैं पूट कलर आपला पसंद है तो आप डालना नहीं पसंद तो ना डालना इसे केचर से भी एक रंग आ जाते मां हमर चासनी बन गए है और अलग कर देते हैं और अब एक पैंड में हम तेल गरम करें कलिए रखते हैं तेल गरम होती तब तक हमाटा लगी एक वर अच्छा से सान लेंगे और उखर लोई काट लेंगे कि लोई कट चुके है तो मैं खर बना थो पहली बालू साही तो छोटे-छोटे ही लोई गए हो अलग गुल गुल बना लेंगे और कोई भी स्टिक के साहता से आप लग हो माहोल करना है जैसे हम मैं तुबड़क लिए बना थें वैस वैसे ही तो मोत पास यह स्ट्रॉरी से म अब यह हमार सारा बालू सही बनके तयार है चुके हैं और तो लोई मैलक से ले ले हूं और एला अच्छा से बेल ले हूं एक पराबर के दो से तीन टोटी बेले हूं यह महाम तेल लगाएंगे यह घी पिगले हुए सब तरफ अच्छा से लगाते हैं और वादे महाम डालेंगे आठा सुखा अच्छा डालेंगे और एलाइक बार हाँ से मल लेंगे फैला लेंगे सब तरफ आप चाहो तो आठा और गी के मिक्स बना के ही भी लगा सकते हो दोनों तरीके से आप कर सकते हो अब इला दीरे-दीरे करके फैला लेंगे उकर बाद हम जो दूसरा रोटी बेल के रखे हैं एक रुप पर रख देंगे और ऐसे ही करके तीन परत लगाके और इलाब हम बेल लेंगे अच्छा से दपायल पढ़े हैं यह नहीं तो खुल पी जाते हैं दीरे-दीरे करके बेल लेंगे तब यह रोटी बढ़िया बिला चुके हैं फिर से हम तेल लगाएंगे और फिर से आटा डालेंगे उकरवद रोटी लहम गोल-गोल मोड लेंगे ऐसे ही करके हम रोल बना लेंगे रोटी के और जो आख्री वाला भाग है ओमा हमला पानी लगाना है ताकि वह खुलेना और एला दो तीन बार अच्छा से चला देंगे एकदम बड़ी अपैक हो जाए यह आख्री किनारे में हम पानी लगाए हैं अब एला हम काट लेंगे तो यह काट ले हैं ज्यादा बड़े साइज में ही काटना है छोटे-छोटे ही काटना है यह आदा-दा इंची के यह एक कि देखो कितना बड़ी आप परत दिखा थे मां आप तरह कार्ट के भी दिखा आथा हैं जैसे ही पूरा कार्ट लेना है और एलत थोड़ा-थोड़ा से उंगले से हलका हलका दबा देंगे और एलत बेलना भी है जरा-जरा से बेलनेंगे जरा-जरा से ही पेलिंगेला ताकि खर-परत खुल लेना अब यह बिला चुके है और तेल भी गरम हो चुके है तो अब बेला हम तले के लिए डाल देतन जितना आपके पैन में आजाए कढ़ाई में आजाए उतना डाल लेना और अभी यह नहीं हिलाएंगे नहीं तो यह खुले के डर रही थे मद्यमाच में तलेंगेला मुर्फी चन में धूप आते तो सिदा धूप बढ़ाते मां एक साइड यह तला चुके है तब पलटके दूसरा साइड भी तलेंगे और लाल होते तक अच्छा से अलट पलटके तलेंगे यह दिखो पड़िया तला चुके है अब यह लह हम निक दाल रहेंगे तिल हटा देंगे मसे और अलग गरम गरम ही चासनी में डालेंगे चासनी वड़िया से लग चुके हैं तो उकले चासनी अवेला हम एक पलेट में निकाल लेंगे एक मिनट के लिए ही चासनी में डुबा के रखे रहें जादा टाइम नहीं रखें और कुछ देर के लिए ठंडा हुए के लिए रख देथन तेल भी गरम है और अब हम तर लिंगे बालो साही तो बालो साही लग डाल देथन पॉरे लभी अच्छा से अलट पलट के तल लेंगे बालो साही लभी हमला बद्या माच में तलना है थोड़ा थोड़ा से उपड़ से भी तेल डाल देथन ताकि पल्टन तो वह क्रेफ नहों अब हम नमकीन भी बनाएंगे तो खली आटा ले लेंगे और इलाव भी बेल लेंगे बालो साही लभी एक दुबार पलट देंगें 80% तो यह पक चुके है थोड़ा से और पकन दे था नहिला और यह नमकीन के लिए मर रोटी भी बिला चुके हैं बालो साही भी तला चुके है अब इला निकाल लेंगे और इला चासनी में डाल देंगे तो आपने सिकोन को लना बालो साही पसंद है यह बनाना बहुत ही सरल है और बहुत ही स्वात लगते हैं बालो साही लभी हम चासनी में एक से टेड़ मिना टेल बिगाएंगे और अब जो हम नमकीन के रोटी बेल के रखें नोला काट ले धन इला हमना चौकोन काटना है तूँ साइट साइट के भाग मिकाल देंगे साइट के भाग निकल चुके है अवेला हम चौकोन भी काटना है लंब लंब तुकडा भी काटना है तो एकर तीन भाग कर ले हैं और पीस से भी काटना करेंगे तब यह चौकोन तुपड़ा कटके तयार है तो फिला हम लग त्रिकोना काटना है फिर से हम लग त्रिकोन काट देंगे अब अब अगर छोटे पीस में बनाना है तो एला और एक बार आप काट सकत हो अब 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 इस ट्रॉज से हमें मा डिसाइन डाल दे हैं पीस से गुल-गुल निकाल दे हैं और साइड साइड से भी त्रिकोना में से निकाल दे हैं तो यह बहुत ही सुन्दर लगते एक दम बिस्किट के तरह से और बच्चा मला यह इसे डिजाइन वाला बहुत पसंदा थ तो अब इला हम तल ले थन इस पतलब पतलबने हैं तो बहुत ही जल्दी तला जाथे और यह मकस्तुरी में ती डले यह खरकाने खरस्वाद बहुत अच्छ लगते तो ऐसे ही करके हम इलब सारा बेल के तयार कर लेंगे और अलट-पलट के अच्छा से तल लेंगे नमकीन क तो बहुत सारे डिजाइन बन थे तो आप में लग कुन-कुन सार डिजाइन आते माल जरूर बता हूँ अब यह तला चुके हैं हिला निकाल लेंगे और एक और डिजाइन बता थो आपला इसे चवकों-चवकों तुबड़ा काट लेना है तीन-तीन या चार-चार पीस दूलोर लगाएंगे देखो एक दब फूल के समान बन थे गुलाब के फूल तीरे लग दो तुकड़ा काट देना है तो आपके दो गुलाब फूल बनके तयार हो जई तो एला भी तले थन हम तो गुलाब फूल वाला आप से लोनी जब भी बना हूँ न तो इलग गहरत अब काट लेना है पहले दो तुकड़ा करेंगे अब फिर से लकटिंग करेंगे इसे त्रिकोडा फिर से खरबाद देल तीर्चा कटिंग करेंगे ऐसा ही करके हम रहे काट लेना है ला ओकर बाद जित्ता त्रिकोड़ा है उला लेके इसे गूल गूल करके लपेल लेना है यह वाला डिजाइन भी बहुत सुन्दर दखते देखो आप फिर से आप लग मैं बेल के बताता हूं यह लग आखरी छोर में पानी जरूर लगा हो और नहीं तो इला तीन-चार बार इसे थोड़ा से गूल गूमा दो हूं कि पढ़िया से चिपक जाके यह कुन लेना है और इला हलका सी खीचना है और खरवाद उंगले से उसे गूल गूल करके इला गूमाना है यह दिके में बहुत से मिज़र दो थे गल्ले डंड़ाची से दिखते हैं यह सारा हम सलोनी ऐसा ही बेल देंगे मैं तो सलोनी बुला था हूं लंकिन और एला अब तल लएंगे तो एक रोटी के 16 तुकड़ा हो ही यह पहले चार तुकड़ा करना है फिर चार तुकड़ा कर यह पूरा बिला चुके हैं लहम तल ले थन यह नमकिन कई तरह से बनते अगर आप चाहो तो आलू के मसाला लगा के भी बना सकत हो और एमाही समोसर के टेस्ट आही या फिर अमचूर वाला मिक्स बना के चीसे बोला भी बना सकत हो मैं उखर भी रेसिपी आप सब्ला दिख लें वो खुल गे हैं बस अलट पलट के अच्छा से तल लेना है ऐसे लाल ओते तक उलर बढ़ आसे तल लेंगे और बद्यमाच में तलना है ताकि ये कई पर थे तो अंदर तक कच्चा ना रह जाय बढ़िया से कुरकुरा रहे तो खरवात के ध्यान रखना रखना है अब लब फिर से अब दूसरा डिजाइन बताता हूं तो खर लिया फिर से हम रोटी गोल बेल लेंगे तो ये गोल गोल रोटी हम तिन से चार एक साइच के बेल लेंगे अब हम तेल लगाएंगे और आटा लगाएंगे जिसे हम सुरू में मीठा बना रहें बस वैसे ही बनाना हैं अब एलब ही एक क्योपर एक परत दर परत हम रगते जाएंगे आटा लखालाते हुए और इलग फिर से रोल कर लेंगे तो एकर मोड़े की तरीकत तोड़ा से अलगे तो सारा रोटी लहा में के उपर एक रगते हैं गी और आठा लगाके अब फिर से उपर में हम तेल लगाएं और जैसे मसाला रोटी बनाते हैं वेसे पोल्ड कर दें तो ये दो तरफ से फोल्ड हो, इस उखरवाद फिर से फोल्ड करेंगे, यानि चौपून पराथा बनाते बस वह से ही फोल्ड करना है लग चौपून पराथा की चीज़ से लग मोल ले थन उखरवाद ले लग, फिर से बेल देंगे पिल बेल के पतला बेल लेना है यह पिल आ चुके हैं और अब फिट से एकर उपर हम तेल और आठा लगाएंगे सुखा आठा अब तेल और घी कोई भी लगा सकत है अब हम घी और आठा लगाएं के बाद इलग गोल रोल कर लेंगे रोल करें के बाद इलग गोल-गोल काट लेंगे यहने गोल-गोल काट लेना है और अब हम जा यहाँ पे ऐसे लंबा दबा के लगा वनगोल हल्का हल्का दबा देंगे आच्छा होता तो ऐसे गोल वाला भी पना सकतो हो उंगली से दबा के जिसे मीठा बनाये रहें वैसे ही और नहित तो इलग चुकुन बना सकतो हो तो अकुन बनाय के लिए अपला यहां से दबायल पढ़ी उंगली से दबाना है अच्छा से ताकि यह घर परत आशे उभर के आजाए यह बहुत ही पढ़िया परता थे और अच्छा बन थे तो यह उंगली से पहली हमेला हलका हलका दबा दे रहें और बेलन से बेल लेना है अच्छा से तल लो हूँ अलेट पलेट के तल लेना है लबी बढ़िया और एकर भी आँच मत्याम रही ताकि बढ़िया से खर परत खुल जाए कुरकुरा बने जन्माश्टमी के लिए भी भोग बना थे तो वैसे ही एक तरह से आटा सान ले थे कई तरह से इमा बन थे थोड़ा थोड़ा पीच पीच में ओमा और उपड़ से मसाला डाल डाल के बना सकते हो जीसे भजिया ही बनते तो भजिया के लिए हम पेशन खुल पोखर बाद ऊमा गोबी के भाजिया तले थे अलू के तले थे त low बहता था ऐसे करके कही तरह के पकोड़ा तले जात्यों मा और यह झारा मिठा से तो खलम जाते तो लिए भी एक ही द तरके च चासनी बना लो एक तरूब वन थे माँख इखर सादा सजा ले ड़ एक ही त तो आप चाहो तो जो हम बालू साइस बनाए रहे हैं वैसे ही आटा आपला पतला पतला लंबा लंबा काटना है सलोनी जैसे और उला सक्कर में यहने चासनी में डुगा की निकाल देना है तो वो बन जाते सक्कर पारा और कुछ मन सक्कर गोल के भी बनाते तो मैं ओकर भी रे करना के देखना यह भी बहुत अच्छा लगते हैं और इकर भी कुरकुरा बना पढ़ियारी एक तरफ की नमकीन यह भी बन थे कि एकल यह भी चौकॉन काट लेना है और पीस से ओले लंबा-लंबा काट के एक तरफ से मोड़ते जाना है तो यह डिजाइन बन जाते अब हम बना ले थन मखाना के खीर तो मखाना खीर बनाएक लिए सबसे पहले दूदू बाल ले थन और इलब बड़िया गाड़ा हों दे थन अब इक कड़ाई में हम मखाना लेने के इलब होन ले थन आप चाहो तो इमाघ घी डालके पून सकत हो एला और नहीं तो सुखा भी पून सकत हो तो पहला सुखा ही पूना थो पिला चलाते जाएंगे और भूनते जाएंगे हम लाइकर कलर नहीं बदलना है बस इला जो एकर नमीरी थे उला निकालना है तो आप लग्री से पता चली मखाना भूनगे आप भूनते रहो उकरवाद हां से दबा के देखना जब वह चूरा हो जाए तो मतलब यह मखाना और उकरवाद दूदल अच्छा से पकाना है बस ऐसे ही मखाना लभून लएंगे और इला साइट में रख देएंगे दूद अच्छा से गाढ़ा हो चुके है इला और पकाएंगे इला तब तक पकाएंगे जब तक यह आधा ना हो जाए और एमा हम डालेंगे इलाइची पौडर और केसर तो केसर थोड़ा से दूद डाल के लपी का दे थन और हम साथ साथ रबड़ी भी बना ले थन तो रबड़ी बनाये के लिए कड़ाई में हम दूद डाल दे हैं और एमा हम डाल दे हैं इलाइची पौडर और एलाइच जलाते जाएंगे तो मैं प्रशाद के लिए बनातों करके मैं थोड़ो थोड़ो से ही बनातों और दूद लब मैं पहली और पका चुके रहे हूं और एमा हम डाले हैं शक्कर तो शक्कर आपना एकदम थोड़ो से ही डालना है काहे दूद और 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 मीठा हो जाते फिर्ट और गाड़ा हो जाए करके हम इमा डालेंगे दूद पौडर या आप यहां पे खुआ भी डाल सकत हो और एलाप पकाते ही जाएंगे अगर यहां से गाड़ा हो चुके हैं आधा से भी कम हो चुके हैं ऐसे ही हमला रबड़ी यह पकाते जाना हैं और यह मखाना खीर के लिए ज़दूद रखें यह भी आधा से भी कम हो चुके हैं यह भी अच्छा से गाड़ा हो चुके हैं अब हम डाल देंगे केसर दोनों में डालेंगे रबड़ी में भी और मकाना वाले खीर में भी डालेंगे जिसे चानवल के खीर बनाथे या साबू दाना की खीर बनाथे तो वहां चांवल या साबू दाना डाल के उलच्छा पका थे लिकिन मखाना की खीर में वो कहें पकाय से नरम पड़ जाते तो एकर कांट पहली दूर्दा अच्छा से आउटा लेना है उकर बाद ही उमा मखाना डालना है अब हम हम मिलाएं सबकर और किसर दोनों लगभग पक चुके हैं बाख्री में हमें ममखाना डालेंगे और गैस आउफ कर देंगे और ड्राइफ प्रोट भी आप चाहो तो तली भी लाज़ बन चुके हैं तो लगभ अब निकाल लेहन भूग के लिए साथ में मखाना के खेर भी निकाल देंगे तो अब ये हम भोग प्रशादी बन गए हैं हम भगवान जी लभोग लगा देता हैं और ये एक हर सेकेंड पार्ड भी आने वाला है जो मैं और कई तरगी नास्ता बनाना बता हूँ तो आप सब मूर दूसरा वीडियो भी जरूर देखना और ये सब वीडियो कैसे लगी स्मोल जरूर बता हूँ मैं मूर चेनल में चुनाया हैं मूर चेनल ला लाइक करदू सस्क्राइब करदू अपन दया मैं बनाय रहू तो आज के लिए वसित्ता ही आप सब लाप फिर से एक बार राधे राधे जैश्री कृष्णा जैश्टिसगर और दूसरा वीडियो देखेल मत वोलू